दोस्तों, ऑल इंडिया GST ड्राइव जिसकी काफ़ी सारी वीडियोस ऑलरेडी हम अपलोड कर चुके हैं आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए। ये GST ड्राइव टू मंथ्स के लिए है और GST ऑफिसर आपके पास जो विज़िट करने वाले हैं उनके बारे में आपको कैसे पता लगाना है कि क्या वो आपकी जुरिस्डिक्शन में आते हैं या नहीं आते, तो चलिए उनके बारे में हम जानते हैं कि कहाँ से आप ये चीज़ें चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपको माई प्रोफाइल के अंदर जाना है। माई प्रोफाइल में आपको जब आप जाते हैं तो वहाँ पे आपका central jurisdiction and state jurisdiction जो है मेंशन किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे सेंट्रल जुरिस्डिक्शन एंड स्टेट जो जुरिस्डिक्शन होगा दोनों ही चीज़ें आपको देखनी है। यहाँ पे रेड कलर में आपका स्टेट जुरिस्डिक्शन आ रहा है और जो सेंट्रल जुरिस्डिक्शन है वो आपको ब्लैक कलर में दिखाई दे रहा है। तो यहाँ से आप पता कर सकते हैं कि आपका जुरिस्डिक्शनल किसकी जुरिस्डिक्शन में आपका जो प्लेस ऑफ बिजनेस है वो आता है, ठीक है। फर्स्ट तो ये। सेकंड, अगर GST ऑफिसर आपके पास विज़िट कर रहे हैं तो आपके पास विज़िट करने के लिए वो आपके किन डॉक्यूमेंट्स को देख सकते हैं, ठीक है। क्या आपके फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस को देख सकते हैं या वो जनरली एक आपके प्लेस ऑफ बिजनेस का वेरिफिकेशन है। तो दोस्तों वो आपके प्लेस ऑफ बिजनेस का वेरिफिकेशन करने आ रहे हैं, ठीक है। आपकी किसी तरह की कोई इंस्पेक्शन वहाँ पे नहीं हो रही है, आपकी कोई फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस वहाँ पे चेक नहीं की जाएंगी, केवल आपके प्लेस ऑफ बिजनेस को वेरीफाई करने के लिए वो आ रही हैं। तो किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, काफ़ी बार आपके साथ शेयर हो चुका है, ठीक है। तो यही चीज़ें आपको अपने प्रोफाइल में जा कर के देख लेनी है। आपका जो प्लेस ऑफ बिजनेस है वो कहाँ पे है, एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस में आपने क्या मेंशन किया हुआ है, इन सभी चीज़ों को आपको देखना है कि अगर आपका जो मेन प्लेस ऑफ बिजनेस के अलावा भी कहीं और से काम चल रहा है तो आप चेक कर लीजिए। माई प्रोफाइल के साथ ही आपको प्लेस ऑफ बिजनेस का ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे जाकर के आपको चेक कर लेना है कि जो प्लेस ऑफ बिजनेस है वो आपने क्या-क्या दिखाया हुआ है। अगर प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस के अलावा आप कहीं और से काम कर रहे हैं तो क्या आपने वहाँ का एड्रेस भी as an additional place of business उसे भी दिखाया हुआ है या नहीं दिखाया हुआ, तो ये इन्फॉर्मेशन आप यहाँ से चेक कर लीजिए। तो ये सभी चीज़ें हैं जो कि आपका GST ऑफिसर आपकी चेक करेगा। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें जो है वो आपको ध्यान में रख करके चल लेनी है। तीसरा सवाल कि GST ऑफिसर किसके पास आने वाले हैं। थर्ड तो हमने आपको एक लास्ट वीडियो में मेंशन कर ही दिया है कि अगर आपने अपने जो है रेजिडेंशियल प्लेस को, ठीक है, कोई ऐसा काम अगर आप कर रहे हैं जो आप वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, वहाँ का आपने GST नंबर लिया हुआ है, उस प्लेस को आपने प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस दिखाया हुआ है, तो वहाँ भी विज़िट कर सकते हैं, ठीक है। तो आपके घर पर भी विज़िट हो सकता है अगर उसको आपने दिखाया हुआ है।
तो अब सवाल ये आता है कि क्या सभी के पास GST ऑफिसर विजिट करेंगे? तो जैसा कि वो एडवाइजरी आई थी, उस एडवाइजरी में जो बातें लिखी गई थी कि data analytics tools and other जो टूल्स हैं उनको यूज़ करके पोर्टल से इंफॉर्मेशन लेकर के जहाँ पे रिस्क लग रहा है या जो सस्पिशियस जीएसटीएन लग रहे हैं उनके पास विज़िट होगी। लेकिन आपके पास भी विज़िट हो सकती है। हो सकता है आप किसी ऐसे जो है टैक्स बिज़नेस के साथ डील कर रहे हैं जो सस्पिशियस है, ठीक है, तो इस वजह से भी आपके पास ऑफिसर्स विज़िट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपके सप्लायर या आपके रिसिपिएंट कोई अगर फिक्टिशियस पाए जाते हैं तो आपकी भी पास भी ऑफिसर की विज़िट इस वजह से भी हो सकती है। तो ये जो है विज़िट कहीं भी हो सकती है, लेकिन कुछ छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रख करके चलनी है, जो आपके साथ हमने शेयर करी है।